पुलिस में तैनात एक कांस्टेबल बीते दस सालों से नौकरी कर रही और वो जिस भी थाने में पोस्टेड होके जाती है, वहीं कोई ना कोई दरोगा या सिपाही या उससे भी बड़ा अधिकारी थाने चौकी में उसको ऐसा मिल जाता है जो उससे प्यार का इजहार कर बैठता है। लेकिन वो महिला कांस्टेबल शांत रहती है और अपने काम से काम रख और इसी तरह से वक्त धीरे धीरे बीत रहा है, लेकिन उसने कभी किसी से इस तरह की बातचीत का ना तो कोई उत्तर दिया कि जिससे उसकी प्रेम कहानी आगे बढ़ सके। दरअसल अगर समाज की स्थिति देखें तो महिलाएँ यदि जॉब कर रही हैं तो वह अपने अपने विभागों में भी सुरक्षित नहीं। सिर्फ अगर वो स्वयं से चाहें तो सुरक्षित रह सकती है और नहीं तो नहीं रह सकती। सुरक्षित रहना या फिर उन पर कुछ ज्यादा ही दबाव पड़ता है या फिर वो प्रेशर में आ जाती हैं तो उन महिलाओं की एक कहानी बन जाती है। आज की जो कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यह कहानी भी ऐसी ही एक पुलिस विभाग में नौकरी करने वाली एक महिला कांस्टेबल की है और उसकी कहानी न केवल उस प्रदेश में बल्कि जहां-जहां तक उसके वीडियो वायरल होते हैं वहां-वहां तक उसकी कहानी लोगों तक पहुंचती है और इस कहानी का जो एंड होता है वो बड़ा भयानक होता है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आयुष आज आपको जो सच्ची घटना बताने जा रहा हूँ, यह घटना है राजस्थान की। राजस्थान में एक जिला पड़ता है नागौर और नागौर जिले की ही मूल निवासी एक महिला कांस्टेबल अपने मोबाइल से कुछ काम कर रही होती है। बात सितंबर 2021 महीने की है। अब वो महिला कांस्टेबल अपने मोबाइल में व्हाट्सएप स्टेटस से छेड़छाड़ कर रही थी, क्योंकि वो अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर कुछ फोटोग्राफ्स लगाना चाहती और फोटो लगाते लगाते या आप ये कहें कि वीडियो लगाते समय कब उसके हाथ से गलती होती है और गलत बटन दब जाते हैं और उसकी जिंदगी का एक ऐसा पन्ना जो लोगों के सामने नहीं खुलना चाहिए था वो खुल जाता है। दरअसल होता यह है कि उसने अपना स्टेटस कुछ देर पहले ही लगाया था, लेकिन लगाने के कुछ समय बाद ही उसके एक रिश्तेदार का उसके पास फोन आता है, अरे तुमने आज क्या स्टेटस लगाया है? तो वो जवाब देती है, देखा तो नहीं लेकिन ठीक लगाया है। तो उधर से फिर प्रश्न पूछा जाता है, क्या तुमने वाकई देखा नहीं? तो महिला कांस्टेबल कहती है कि नहीं, मैंने देखा नहीं है, हालाँकि लगा है। तो वो पूछती, जो देखा है तुमने बताओ क्या बात है? तो उधर से जवाब आता है कि हम तुमको कुछ क्या बताएँ, तुम्हें अपना स्टेटस खुद ही चेक करना चाहिए और खुद देखने के बाद तुमको इस बात का पता लग जाएगा। और जैसे ही उस महिला कांस्टेबल ने अपने व्हाट्सएप पर लगे हुए स्टेटस को देखा तो उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है। दरअसल वो महिला कांस्टेबल बहुत कम कपड़े पहने हुए थी और एक स्विमिंग पूल में नहा रही हो और साथ में उसके छह साल का बच्चा भी है और उसी स्विमिंग पूल में उसके साथ में एक उससे दूनी उम्र का गैर मर्द है और जो उसके साथ साथ अटखेलियां कर रहा था और वो व्यक्ति पुलिस विभाग का एक बहुत बड़ा अधिकारी था। और जैसे ही उस महिला कांस्टेबल ने अपने स्टेटस में ये वीडियो और फोटो लगे हुए देखे तो उसकी सांसें बड़ी जोर जोर से चलने लगती हैं और वो जल्दबाजी में तुरंत अपने स्टेटस को डिलीट करती है और इस जल्दबाजी के चक्कर में उससे कुछ और गलती हो जाती है। अब जैसे एक गलती होती है लेकिन वो स्टेटस को हटा देती है और हटाने के बाद जब तक उसे ये याद आता है कि आखिरकार उसने ऐसी गलती कैसे हुई, तब तक उसके हाथ से काफी चीजें निकल चुकी थी। दरअसल उस महिला कांस्टेबल का एक छोटा बच्चा होता है जिस बच्चे की उम्र लगभग 6 साल होती है और ये 6 साल का बच्चा एक दिन अपनी माँ से जिद कर बैठता है कि मम्मी मुझे ऐसी जगह जाना है जहाँ रूम के बगल में ही स्विमिंग पूल हो और उसी स्विमिंग पूल में मुझे नहाना है और ये मेरे कमरे के बगल में हो। अब बच्चे द्वारा इस तरह की बात करने का मतलब है कि बच्चा इसके पहले यानी उस स्विमिंग पूल में नहा चुका हो या ऐसी ही किसी जगह पर गया हो। अब जब यह बच्चा बार-बार अपनी माँ से जिद कर रहा था तो माँ भी उसकी जिद के आगे टूट जाती है और टूट जाने की वजह भी उसके ये होती है कि 10 जुलाई 2021 को उस बच्चे का बर्थडे आने वाला था और अपने ही बेटे का बर्थडे मनाने के लिए उसने सोचा क्यों ना अपने बच्चे को सरप्राइज दिया जाए। अब वो महिला इस सरप्राइज को देने के लिए किसी से बातचीत करती है। बातचीत करने के बाद पुष्कर में एक जगह पड़ती है सूरज कुंड और वहीं सूरज कुंड में ही एक 5 स्टार होटल है और उसी 5 स्टार होटल में जहां उसने कमरा बुक कराया था उसी जगह पर स्विमिंग पूल भी था। वही कमरा उसको अलॉट कर दिया जाता है और 2 दिन के लिए कमरा बुक किया जाता है। अब चूंकि आगामी 10 जुलाई 2021 को बच्चे का बर्थडे आने वाला था और वो अपने बच्चे का बर्थडे मनाने के लिए उसने भी सोचा क्यों ना उसको सरप्राइज दे ही रहे हैं, तो अब उसने बातचीत की जिससे उस व्यक्ति ने उसका कमरा भी बुक करा दिया और वहां एक दिन रुकना भी था। अब जो ये खूबसूरत क्षण थे, इन खूबसूरत लम्हों को वो महिला कांस्टेबल अपने मोबाइल में कैद करती है, यानी फोटो खींचती है, वीडियो बनाती है और उसका बेटा भी पानी में नहा रहा है, अटखेलियां भी कर रहा है और साथ में वो महिला कांस्टेबल भी पानी में अटखेलियां कर रही है। अब इतने खूबसूरत दृश्य थे कि वो अपने आप उन दृश्यों को कैमरे में कैद कर लेती है और इसके बाद जब छुट्टियां खत्म होती हैं वापस अपनी ड्यूटी पर आ जाती है, अपने काम पर लौट आती है। अब उस महिला को इन फोटोग्राफ वीडियो में जो बढ़िया खूबसूरत दृश्य अच्छे लग रहे थे उन्हीं को वो अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाना चाहे, लेकिन गलती से वो स्टेटस भी लग जाते हैं जिसमें उस महिला ने कपड़े ही नहीं पहने थे और जिस व्यक्ति के साथ वो नहा रही थी उस व्यक्ति ने भी कपड़े नहीं पहने हुए और देखते ही देखते ये वीडियो कुछ ही देर में वायरल हो जाता है। और जब ये वीडियो वायरल होता है तो बड़ी ही तेजी के साथ फैलना शुरू होता है और इससे पहले कि वो महिला कांस्टेबल अपने व्हाट्सएप स्टेटस से उस वीडियो और फोटोग्राफ को हटा पाती या कुछ लोग ही उसे देख पाए होते तो उस वीडियो पर एक सातिर किस्म के लोगों की भी नजर पड़ जाती है और वो सातिर लोग महिला कांस्टेबल की कांटेक्ट लिस्ट में भी जुड़े हुए थे। उन लोगों ने बड़ी ही जल्दी उस वीडियो को अपलोड भी कर दिया। अब जैसे ही ये वीडियो अपलोड होता है तो ये वीडियो सभी जगह पर फैलना शुरू हो जाता है। क्योंकि ये वीडियो 2 मिनट 38 सेकंड का वीडियो होता है और वाकई में बहुत ज्यादा आपत्तिजनक वीडियो था कि 6 साल का बच्चा भी स्विमिंग पूल में पास में था और महिला भी पास में होती है और वो वीडियो वायरल हो रहा था। अब महिला कांस्टेबल के बारे में तो पता था लोगों को ये महिला कांस्टेबल कौन है कौन नहीं है और क्यों उसका वीडियो वायरल हो रहा है, लेकिन जो साथ में पुरुष था वो कौन है, इसके बारे में जानने की हर व्यक्ति को बड़ी जिज्ञासा थी और जो जानते थे या पहचानते थे या जो नहीं जानते थे वो जानना चाहते थे कि आखिर कौन है। अब इस मामले की उच्च अधिकारियों ने जब जांच करवाई तो जांच करने पर उन्हें पता लगता है कि राजस्थान के झुंझुनू जिले में पोस्टेड एक व्यक्ति जिसका नाम हीरालाल सैनी होता है और हीरालाल सैनी ने राजस्थान प्रदेश में सब इंस्पेक्टर के तौर पर अपनी नौकरी शुरू की थी और जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ रहा था वो सब इंस्पेक्टर से इंस्पेक्टर बनता है और इंस्पेक्टर बनने के बाद DSP जैसे सर्किल अफसर बनते हैं और DSP बनते हैं और उसके बाद उसको एक सर्किल मिलता है ब्यावर। और हीरालाल सैनी ने कई साल तक नौकरी की। अपनी नौकरी के दौरान जहां-जहां भी रहे काफी तेज तर्रार माने जाते रहे, लेकिन जब उनकी पोस्टिंग जयपुर में थी तभी जयपुर के अंदर ही उनकी मुलाकात महिला कांस्टेबल से होती है और वो महिला कांस्टेबल चूंकि नागौर की रहने वाली थी और साल 2001 में उसकी शादी होती है और शादी होने के बाद लगभग 8 साल बीतते हैं। 2008 में उसे राजस्थान प्रदेश में ही पुलिस कांस्टेबल की नौकरी मिल जाती है। वक्त धीरे धीरे आगे बढ़ता है। फरवरी 2015 में उसको एक प्यारा सा बेटा भी पैदा हो जाता है। अब जो बेटा हो जाता है वो 2016 में उसकी पोस्टिंग जयपुर में थी और जिस जगह पर उसकी पोस्टिंग थी उसी जगह पर हीरालाल सैनी इंस्पेक्टर हुआ करते थे। उनके वहां पर पोस्टिंग होने से दोनों में जान पहचान थी और दोनों कब करीब आ जाते हैं उनको पता ही नहीं चलता और इतने करीब आ जाते हैं कि उनके आपस में मन मिलना शुरू हो जाते हैं। जब मन मिलते हैं तो एक दूसरे से मिल लिया करते हैं और ये एक ऐसी प्रेम कहानी पनप जाती है जो गुपचुप तरीके से चलना शुरू हो जाता है। हालांकि इसके बारे में ज्यादा लोगों को जानकारी थी, लेकिन शायद कोई अपना मुंह नहीं खोलना चाहता था। इधर हीरालाल और उस महिला कांस्टेबल की प्रेम कहानी का उसके पति को पता चलता है और पति अपनी पत्नी के खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज करवाता है। लेकिन अब चूंकि मामला DSP स्तर का था। तो पुलिस भी इस कार्रवाई से बचती हुई नजर आती है। लेकिन जैसे ही ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होता है तो उच्च अधिकारी इस मामले की जांच कराना शुरू करते हैं। क्योंकि इन वीडियो में पुलिस विभाग की बदनामी हो रही थी, विभाग की थूथू हो रही थी, तब पता क्या चलता है कि 50 से ज्यादा फोटो और वीडियो इस महिला कांस्टेबल के मोबाइल में मौजूद पाए जाते हैं और वो भी कुछ थोड़े बहुत नहीं, बहुत ज्यादा आपत्तिजनक स्थिति में होते हैं। अब देखते ही देखते राजस्थान प्रदेश की सरकार तक वहां के पुलिस यानी महिला कांस्टेबल और DSP की प्रेम कहानी पहुंच जाती और जो अश्लील वीडियो फोटो वायरल हो रहे थे वो भी पहुंचते हैं। चूंकि अब ये वीडियो भारतवर्ष में घूम रहे थे, इनकी प्रेम कहानी वायरल हो रही थी, इसको देखते हुए राजस्थान प्रदेश की सरकार के साथ ही पुलिस को भी डर सताने लगता है कि उनकी बहुत ज्यादा बदनामी हो रही। और इसी बदनामी को देखते हुए सरकार आदेश देती है कि पहले तो इन दोनों को सस्पेंड किया जाए, निलंबन कर दिया जाए और निलंबन करने के बाद फिर पुलिस को इन दोनों की बर्खास्तगी का एक आर्डर जारी करना पड़ता है। और इधर सरकार की तरफ से भी हरी झंडी मिल जाती है और हद तो तब हो जाती है कि जब DSP साहब को गिरफ्तार कर लिया जाता है। हालांकि कानून के बहुत सारे दांव पेच होते हैं और चाहे वो न्यायालय की बात करें या न्यायालय में भी इतने सारे दावे पेश होते हैं, लेकिन खेल-खेल में कुछ लोग जिन्हें कानून की अच्छी जानकारी होती है वो इससे बचकर निकल जाते हैं। हालांकि इन्हें नौकरी वापस मिलेगी या नहीं मिलेगी ये तो भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है, लेकिन महिला कांस्टेबल और DSP की प्रेम कहानी जो कि व्हाट्सएप के ऊपर लगाए हुए स्टेटस के माध्यम से पब्लिक को पता चलती है और उनकी प्रेम कहानी के बारे में लोगों को बड़ा अफसोस भी होता है कि पुलिस में रहकर भी महिलाएं सुरक्षित नहीं तो कहाँ सुरक्षित होंगी। हालांकि अगर यही मामला कहीं दूसरे विभाग का होता तो शायद टल जाता। अब चूंकि मामला पुलिस डिपार्टमेंट का ही था और थाने में ही काम करने वाली कांस्टेबल का था, इसलिए ये बातचीत गोपनीय रूप में रखी गई कि ये बातचीत कहीं वायरल ना हो, किसी अखबार में ये न छपे, कहीं किसी टीवी चैनल पर ना आ जाए, क्योंकि इसका प्रभाव बाकी महिला कांस्टेबल या फिर उससे बड़ी जो अधिकारी महिला रैंक की काम कर रही हैं उन पर प्रभाव पड़ेगा। साथ ही अलग-अलग डिपार्टमेंट में जो महिलाएं नौकरी कर रही हैं उन्हें तमाम तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और इस बात का बड़े सहज से ही अंदाजा लगाया जा सकता है। बल्कि एक महिला प्रेस रिपोर्टर ने खुद अपनी जिंदगी के बारे में बताया और कहा कि मैंने नौकरी सिर्फ इसलिए छोड़ी क्योंकि मुझे वहां पर बहुत ज्यादा परेशान किया जा रहा था। हालांकि महिलाओं के लिए या लड़कियों के लिए ये बात इतनी आसान होती है कि उन्हें जल्दी जल्दी प्रमोशन मिलने के चांस रहते हैं। यदि वो अपना चांस खो दें तो उन्हें परेशान किया जाता है। मित्रों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं था, किसी के मन को दुखी करना नहीं, बल्कि आपको जागरूक करना था, आपको सचेत करना था, आपको बताना था, साथ ही जताना भी था कि आपके आस पड़ोस परिवार में आपके सामने तमाम महिलाओं को ऐसी दिक्कतें, परेशानी, समस्या आ सकती है। इसलिए नौकरी करती रहें और इस तरह के जो भी बवाल या झमेले होते हैं इन सबसे दूर रहने की कोशिश करें और जितना बच सकते हो इनसे बचने की कोशिश करें, क्योंकि करियर बहुत लंबा है और जिंदगी भी बहुत लंबी जीनी। यदि ऐसी कोई गलती हो जाती है तो उसे अनदेखा ना करें। और जाहिर है जैसी गलती इस महिला कांस्टेबल ने की, नतीजा खुद भी बर्खास्त हुई और DSP भी बर्खास्त होकर अपने घर पर बैठ गए हैं। अभी जांच चल रही है और इस जांच की आंच कई लोगों पर पड़ेगी, क्योंकि जांच में पता ये लगा है कि वो रिसोर्ट एक थानेदार ने बुक करवाया था। प्रयास करें कि भविष्य में किसी और के साथ ऐसी कोई घटना ना घटे। सतर्क रहें, सावधान रहें। मिलते हैं नई कहानी के साथ। जय हिंद, जय भारत।